तो आज के इस वीडियो को देखने के बाद तुम्हारा दी इनविजिबल मैन एकदम गजब तरीके से कंप्लीट होने वाला है। इस वीडियो को देखने के बाद तुम्हारे सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे और तुम लोग Term 1 में फुल मार्क्स स्कोर करोगे इस चैप्टर से। तो चलो यार इस चैप्टर को शुरू करते हैं। ये कहानी लिखी है एच जी वेल्स ने और इसकी शुरुआत बड़ी गजब तरीके से होती है। तुम लोगों को पहले एक समरी की तरह मैं बता देता हूं कि ये पूरी कहानी अंग्रेजी मिस्टर इंडिया के बारे में। इसमें हम लोगों को एक गायब आदमी के बारे में पढ़ना है। अब वो गायब आदमी कौन था, कैसे बना, फिर उसका क्या हुआ, इसी को हम लोग इस स्टोरी में जानेंगे। तो देखो यार इसकी शुरुआत होती है दो बच्चों से, चुटपुटिया टाइप के बच्चे थे और चल रहे थे अपना फ्री फोकट का घूम रहे थे। उन्होंने देखा मिट्टी पर बेयरफुट के निशान पड़ रहे थे। अब बेयरफुट का मतलब है नहीं पता होगा तुम लोगों को। देखो यार बेयरफुट मतलब नंगे पांव, बिना किसी कपड़े के, बिना किसी कवरिंग के जो चीज होती है उसे हम लोग कहते हैं बेयर। बेयरफुट मतलब नंगे पांव। अब उसी नंगे पांव के जब निशान आ रहे थे तो वो लोग पीछा करने लग गए। तुम ही लोग टाइप थे वो दोनों, तो बाल की खाल निकाल के ही छोड़ेंगे, पीछा करने लग गए। कुछ देर पीछा करते करते अचानक से कदमों की रफ्तार बढ़ी और पांव गायब हो गए। अब हम लोगों को आगे बताया जाता है स्टोरी में कि आखिर वो पांव के निशान थे किसके। तो देखो यार वो पांव के निशान थे ग्रिफिन के। ग्रिफिन बोले तो एक साइंटिस्ट, ये दिमाग में बैठा लो कि एक साइंटिस्ट जो ये खोज कर रहा था कि इनविजिबल आखिर कैसे हुआ जा सकता है। तो उसने एक्सपेरिमेंट करते करते कुछ ऐसे गजब के ड्रग्स खोज लिए जिसको लेने के बाद इंसान गायब हो जाता था। तो एक्सपेरिमेंट के दौरान वो भी गायब हो गए। अब शुरुआत में तो ग्रिफिन को हुई खुशी क्योंकि गायब हो लिए हैं भैया, तो ये नया टाइप का एक्सपीरियंस है। और क्योंकि ग्रिफिन एक लॉलेस पर्सन था, मतलब कि जो कानून वगैरह को नहीं मानता, एकदम बुरा आदमी, इसी वजह से गायब होने के बाद सबसे पहला काम जो उसने किया वो ये था कि अपने मकान मालिक का घर जला दिया। जिस घर में वो रेंट लेकर रह रहा था उसके मकान मालिक से उसकी पटती नहीं थी, बार बार झगड़ा हो रहा है, झोटा झोटी हो रहा है। इसी वजह से उसने सबसे पहला काम किया कि उसका घर जलाया और एकदम गजब तरीके से एक था टाइगर टाइप बाहर निकला। लेकिन प्रॉब्लम ये थी कि कपड़े वगैरह तो गायब होंगे नहीं, उस ड्रग से सिर्फ शरीर गायब होता था। इसी वजह से एकदम पूरा गायब होने के लिए उसे अपने कपड़े निकालने पड़ते थे। तो उसने कपड़े निकाले, घर को आग लगाई और बाहर निकल लिए। दिक्कत ये आई कि उस टाइम पर लंदन में मिड विंटर्स का टाइम था, मतलब एकदम गजब की ठंड पड़ रही है। लंदन वगैरह के अंग्रेज लोग ऐसे ही थोड़ी कोट पैंट पहनते हैं, वहां पर गर्मी के टाइम पर भी बहुत ठंडी रहती है और ये तो मिड विंटर का टाइम था। तो ग्रिफिन भैया हो गए परेशान क्योंकि रहने वाला घर तो वो जलाए थे। इसी वजह से वो एक पास ही में एक बड़ा सा मॉल था, वहीं पर जाकर सोते हैं। और क्योंकि किसी को कुछ दिख नहीं रहा था तो रात भर वो अपना मॉल में खुला घूमे, इनविजिबल तो थे ही। मॉल में जितनी भी चीजें थी उन्होंने उसे ट्राई किया और अच्छे अच्छे कपड़े अपने लिए चूज करके पहन के वहीं पर सो गए। अब सुबह हुई और दो असिस्टेंट वहां पर आए काम करने के लिए। तो देखते हैं कि बहुत सारे कपड़े पहने हुए एक आदमी लेटा हुआ है और पूरा मॉल एकदम इधर उधर हो चुका है, सब चीज बिखरी हुई है। अब वो दोनों असिस्टेंट पहली फुर्सत में उसको दौड़ाने लगते हैं। अब ग्रिफिन भी भैया थे तो आलसी, लेकिन अब दौड़ना पड़ा और दौड़ते दौड़ते जितने भी कपड़े उन्होंने पहन रखे थे वो सारे कपड़े उतार के फेंक दिए और हो गए इनविजिबल। तो किसी तरीके से वहां से तो वो बच लिए, लेकिन फिर उनके दिमाग में आया कि अब ये जालिम शहर मुझे जीने नहीं देगा। इसी वजह से सोचे कि अब चलो विलेज के साइड में चलते हैं।
और वो कुछ दिन अपने आप पर रिसर्च कर पाएंगे कि नॉर्मल कैसे हुआ जाए। तो वो शहर से निकलने से पहले एक दुकान पर जाकर डाका डालते हैं और शॉपकीपर पर अटैक करके सारे पैसे वगैरह लेकर निकल लेते हैं और अपने पूरे शरीर पे एकदम बैंडेज लपेट लेते हैं। बड़े जूते, ग्लव्स, काला चश्मा और बड़ी सी हैट लगाकर वो विलेज की तरफ निकलते हैं। अब इससे पहले ग्रिफिन गांव जाएं, तुम लोग जाओ MSP knowledge official YouTube channel पर और वहां जाकर सब्सक्राइब करो। वहां पर तुम्हारे बोर्ड एग्जाम के लिए MCQ सीरीज चल रही है, जिसमें वन शॉट में तुम्हारे चैप्टर बाय चैप्टर सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQ क्वेश्चंस कंप्लीट हो रहे हैं। डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक है, जाकर क्लिक करो और आसान भाषा में अपना पूरा सिलेबस कंप्लीट कर लो। अब देखते हैं आगे की कहानी। वो इपिंग के एक विलेज में जाते हैं और वहां पर एक होटल पर जाते हैं। तुम्हारी बुक में अंग्रेजी का चमत्कार दिखाते हुए उसे इन लिखा गया है, तो इन मतलब होता है एक होटल ही मान लो। तो वो वहां जाते हैं और उस होटल के मालकिन से बात करते हैं। अब सबसे पहले तो होटल की मालकिन कंफ्यूज आ जाती है कि एक तो ठंडी का टाइम है और ऊपर से चारों तरफ बर्फ जमी हुई है, इस टाइम पर ये व्यक्ति ऐसा चोरों जैसा हुलिया लेकर यहाँ करने क्या आया, क्योंकि दिख भी तो एकदम चोरी टाइप रहे होंगे, पूरे शरीर पर पट्टी और उस पर शरीर से ज्यादा कपड़े। लेकिन देखो पैसों की लालच भी एक चीज होती है। अब ठंडी में कोई कस्टमर आना नहीं था और पैसे देने के लिए कस्टमर आ चुका था, इसी वजह से वो उन्हें ऊपर वाले कमरे में एक जगह दे देती हैं। उस होटल की मालकिन का नाम था मिसेज हॉल। मिसेज हॉल याद रख लो, ये तुम्हारे Term 1 एग्जाम में आ सकता है। मिसेज हॉल एक क्लर्जी मैन की वाइफ थी। अब क्लर्जी मैन क्या होता है भैया? तो देखो यार, चर्च वगैरह में जो फादर वगैरह होते हैं उन्हें हम लोग क्लर्जी मैन भी कहते हैं। सो एक क्लर्जी मैन की वाइफ थी मिसेज हॉल। अब कुछ दिन बीतते हैं और मिसेज हॉल के अंदर शक और गहरा होता जाता था कि आखिर ये बंदा करता क्या है, वहां पर दिन भर रहता है। और धीरे धीरे करके ग्रिफिन के सारे चुराए हुए पैसे भी खत्म हो जाते हैं। इसी वजह से अक्सर लड़ाई होती रहती थी मिसेज हॉल और ग्रिफिन के बीच में, पैसों के वजह से। और ग्रिफिन हर बार मिसेज हॉल को कहता था कि मेरा एक चेक आने वाला है और उसके बाद मैं तुम्हें सारे पैसे दे दूंगा, उसी में डूब जाना। और किसी तरीके से ऐसे दिन कटने लगते हैं। लेकिन एक दिन क्या होता है कि क्लर्जी मैन के एक टेबल से सिक्कों के खनकने की आवाज आती है और मिसेज हॉल और क्लर्जी मैन को लगता है कि पक्का कोई चोरी करने आया है। अब वो लोग जैसे ही जाते हैं कमरे में तो देखते हैं वहां पर कोई नहीं था। तो वो लोग चौंक जाते हैं कि इस टेबल से आवाज आखिर आ कैसे रही थी जब यहाँ पर कोई नहीं था। और फिर मिसेज हॉल जब ग्रिफिन के कमरे की ओर देखती हैं तो ग्रिफिन का कमरा भी खुला हुआ था। अब मिसेज हॉल को लगता है चोर वगैरह को छोड़ो, पहले उसके कमरे को जाकर हम लोग देखते हैं, क्योंकि ग्रिफिन किसी को भी अपने कमरे में घुसने नहीं देता था। अब मिसेज हॉल और क्लर्जी मैन जब उसके कमरे में जाते हैं तो देखते हैं वहां पर चारों ओर पट्टियां फैली हुई हैं और वहां पर अंदर कोई नहीं है और सारी चीजें एकदम बिखरी हुई हैं। अब मिसेज हॉल ये सब देख ही रही थी कि अचानक से एक टोपी उड़ने लग जाती है और छपाक से आके लगती है मिसेज हॉल के चेहरे पर। फिर कुछ देर में एक कुर्सी उड़ने लग जाती है और वो उन दोनों को ठेल कर बाहर कर देती है और कमरे का दरवाजा जोर से बंद हो जाता है। अब इतना काफी था मिसेज हॉल को भूतिया सपनों में लाने के लिए।
मिसेस हॉल जब गांव वालों से बात करती हैं तो गांव वाले कहते हैं कि ये जरूर कोई विचक्राफ्ट है। विचक्राफ्ट मतलब काली जादुई शक्तियों का कोई घेरा है तुम्हारे घर पे। वो पट्टी पहने वन मानुस कोई अच्छा इंसान नहीं है, वो पक्का कोई तांत्रिक वांत्रिक है। अब ये सब सुन के मिसेस हॉल भी सोचती हैं कि हाँ वो तो मेरी माँ की कुर्सी थी, वो अचानक से उड़ने लग गई, लगता है उसी ने कुछ किया है। अब ये सब सुनते ही आंटी पुलिस बुला लेती हैं, मतलब मिसेस हॉल पुलिस बुला लेती हैं। अब क्योंकि पुलिस आई थी तो पुलिस के साथ साथ गांव वाले भी आ गए, क्योंकि भीड़ हो रही थी, तमाशा तो लगना ही था। अब वो सब झुंड बना के जाते हैं ग्रिफिन के कमरे के तरफ और जैसे ही जाते हैं देखते हैं कि ग्रिफिन वहां पर कुर्सी लगाकर बैठा हुआ है। अब मिसेस हॉल को और शक कि जब इसमें कोई था नहीं, कुर्सी उड़ रही थी तो चलो ठीक है, ये बंद कमरे में आखिर आ किधर से गया। अब ये सब देखकर उन्हें और लगने लगता है कि ये पक्का कोई खराब आदमी है, ये पक्का कोई तांत्रिक वांत्रिक है। अब पुलिस वाले को देखकर और गांव वालों की ऐसी भीड़ को देखकर ग्रिफिन गुस्से में आ जाता है। देखो ग्रिफिन ना एक एरोगेंट गुस्सैल टाइप का आदमी था, तो वो लोग जब उसके काम में इंटरफेयर करते थे तो उसे अच्छा नहीं लगता था। इसी वजह से वो गुस्से में आकर कहता है कि मैं चोर नहीं हूं, यहाँ से निकल जाओ, और अगर तुम लोग नहीं निकलोगे तो तुम्हारे लिए अच्छा नहीं होगा। एंड यही कहकर ग्रिफिन गुस्से में अपनी पट्टियां निकालने लगता है और धीरे धीरे जैसे ही उसके चेहरे से पट्टियां हटती हैं तो वो बिना सर वाला एकदम भूत टाइप दिखने लगता है। अब पुलिस वाले को था यार मजिस्ट्रेट का ऑर्डर, गिरफ्तार करके ही आना था। इसी वजह से पुलिस वाले बेचारे धीरे धीरे करके आगे बढ़ते हैं और बोलते हैं कि अब मैं तुम्हें अरेस्ट करूंगा, भले ही तुम्हारा सर हो या ना हो। अब इसे देखकर ग्रिफिन को और गुस्सा आ जाता है और अपने सारे कपड़े उतार के वो सबको मारने लगता है। अब क्योंकि एक इनविजिबल आदमी मार रहा है तो अंदाजी मुक्का चल रहा है, पता नहीं कहाँ से आगे पीछे दाएं बाएं से मुक्के आ रहे हैं और खाली पड़ रहे हैं, पता नहीं चल रहा है कहाँ से पड़ रहे हैं। और यही मारपीट के बीच में ग्रिफिन वहां से निकलने की कोशिश करता है और यहीं पर तुम्हारी स्टोरी हो जाती है खत्म। सो ये थी यार तुम्हारी पूरी स्टोरी, तुम्हें एकदम अच्छे से समझ में आई होगी। अब हम लोग इसके कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं जिससे तुम्हारे बोर्ड एग्जाम में तुम्हें आंसर आ जाए। कहानी पता होने से तुम कद्दू में तीर तो मार नहीं पाओगे जब तक आंसर नहीं पता रहेगा। इसी वजह से कुछ क्वेश्चंस की चलो प्रैक्टिस कर लेते हैं, क्योंकि क्वेश्चंस लगाने के बाद तुम्हारा ये चैप्टर एकदम गजब तरीके से पूरा ही कंप्लीट हो जाएगा। सो एक क्वेश्चन है, the scientist was always dash, now he become furious. इसके चार ऑप्शन है, A patient, B quick tempered, C calm या फिर D none of the above. तो इसका सही आंसर होगा यार बी क्विक टेम्पर्ड। एक और क्वेश्चन देखते हैं कि what does the first encounter tell us about Mrs Hall. मतलब मिसेस हॉल के बारे में हमें पहली नजर में क्या लगता है? A she is not friendly, B she is money minded, she is interested in her guest या फिर D all of the above. इसके बाद आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, what did he do for revenge? A burn himself, B burn the landlord, C burn the house या फिर he didn't do anything for revenge. तो इसका सही आंसर तुम लोग को पता होगा कि उसने घर जला दिया था, burn the house, option number C इसका राइट आंसर है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, the two boys started in surprise at the fresh muddy imprint of a pair of A barefoot, B shoes, C tyres या फिर D none of the above. इसका सही आंसर होगा कि वो दोनों लड़के सरप्राइज के साथ बेयर फुट को देखने लग जाते हैं। सो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। इसके बाद एक और क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, The big shop of the theatrical company was situated at A Drury Lane, B London Lane, C Iping Lane या फिर डी ग्रिफिन लेन। तो इसका सही आंसर होगा यार ड्रूरी लेन। शुरुआत में जो बड़ी सी मॉल टाइप की दुकान पर वो रुका था वो ड्रूरी लेन में थी। ड्रूरी लेन एक जगह का नाम है। इसके बाद एक और क्वेश्चन कर लो कि what did Griffin do in the big London store? Option number A, he wore shoes, B, he wore an overcoat, C, he ate cold meats and sweets, या फिर D all of the above. तो जैसा कि मैंने बताया कि वो पूरा खाली था शॉप में, इसी वजह से उसने सारे सामान को इधर उधर किया और सारी चीजें ट्राई की। तो इसका सही आंसर रहेगा ऑल ऑफ द अबव। एक और क्वेश्चन आता है कि why was it a bad time to wander about in London without clothes? उस टाइम पर बिना कपड़ों के लंदन में घूमना क्यों बुरा था? A it was a rainy season, या फिर B it was very hot, या फिर C it was bitterly cold, या फिर D none of the above. तो इसका सही आंसर होगा यार it was bitterly cold, option number C इसका राइट आंसर होगा। अच्छा, अब ये आखिरी वाला क्वेश्चन खुद से ट्राई करना और वो तुक्के वाला वीडियो देखने के बाद ट्राई करना एंड ये देखना कि उसकी ट्रिक्स वर्क कर रही हैं कि नहीं। सो क्वेश्चन है कि what suggest that he was a homeless wanderer. तुम्हें ये कैसे पता चलता है कि ग्रिफिन एक बेघर, बेठिकाने वाला, घूमने फिरने वाला आदमी हो गया था जिसके पास कोई ठिकाना नहीं था? A no clothes, B no money, C invisible, या फिर D all of the above. अब वो तुक्के वाला वीडियो देखकर इसका आंसर दो एंड इस वीडियो को यहीं पर खत्म करते हैं।